फ्रेंड्स, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Tally Home Institute पर, जहां पर हम टैली सॉफ्टवेयर अकाउंट एवं GST से रिलेटेड नॉलेजेबल और प्रैक्टिकल वीडियो को शेयर करते हैं। तो गाइस, आज के हम इस वीडियो में देखने वाले हैं TDS on purchase of goods section 194Q with effected from first of July 2021। एक जुलाई 2021 से जो टैक्स लागू होने वाला है वो है आपका जो TDS का सेक्शन लागू होने वाला है वो है 194Q। और ये TDS की हिस्ट्री में पहली बार है कि आप गुड्स के ऊपर जो है TDS को डिडक्ट करोगे। किस पे? गुड्स की परचेज के ऊपर आप TDS को डिडक्ट करोगे। अदरवाइज़ क्या होता है, सर्विस की परचेज के ऊपर TDS को डिडक्ट किया जाता है। वैसे तो आप सभी को काफ़ी सारी यूट्यूब के ऊपर वीडियो मिल चुकी हैं, बट जैसा कि आपको पता है हम प्रैक्टिकल वीडियो ही लाते हैं। सो आज हम कुछ इसमें देखेंगे कि बेसिकली इसको लाने का रीज़न क्या है, क्योंकि ऑलरेडी जो सेक्शन था वो एक 206 1H TCS on sale of goods था। आप सभी को पता है, समझदार व्यक्ति हो आप, और साथ ही साथ ये सेक्शन भी उससे मिलता जुलता ही है। तो ऐसी कौन सी ज़रूरत पड़ गई कि ये सेक्शन को लाना पड़ा, क्या है सेक्शन, कैसे एप्लीकेबल होगा, वो सारा कुछ आज के हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो अभी तक किसी ने नहीं बताया, वो चीज़ हम आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले हमें समझना होगा कि टैक्स क्या है। तो भैया टैक्स आप सभी को पता है कि एक देश को चलाने के लिए गवर्नमेंट जो है वो टैक्स को कलेक्ट करती है। उस टैक्स किए हुए कलेक्ट से हमें वो रोड, हॉस्पिटल, सुरक्षा, ये वो सारी चीज़ें हमें प्रोवाइड करती है। इनकम के ऊपर लगने वाला tax income tax, goods and service के ऊपर लगने वाला टैक्स GST, मतलब direct and indirect tax. Direct tax income tax, indirect tax GST. ठीक है सर, समझ में आ गया, हमको पता भी है ये, ये क्यों बता रहे हो, सुनो भाई साहब आगे कहानी। अब होता क्या है कि समय समय पे क्या करती है गवर्नमेंट, जो अपने टैक्स का रिवेन्यू करने का, जो कलेक्ट करने का तरीका है उसको रिव्यू करती रहती है। उसको रिव्यू करने पर उस पर जो कमियाँ सुधार जो होती है उनको वो करती रहती है, उसके ऊपर काम। जैसे कि अभी GST में नए नए रूल आते हैं, छत्तीस चार आ गया, छियासी बी आ गया, जिसमें आपकी 99% आप अपनी आईटीसी को यूटिलाइज़ करोगे, 1% कैश में दोगे। ऐसे ही छत्तीस चार रूल आता है कि भाई साहब आप जो आपकी सेलर जो है आपका सेलर जब तक इनवॉइस को अपलोड नहीं करेगा तब तक आप आईटीसी को क्लेम नहीं करोगे। ऐसा पहले नहीं होता था, बट क्यों ऐसे होने लग गया कि टैक्स की चोरी को रोका जाए, गवर्नमेंट का जो टैक्स का रेवेन्यू है वो कहीं उसका जो है वो मारा ना जाए, रेवेन्यू उसका प्रॉपरली टाइम से जनरेट हो। अदरवाइज़ क्या होता था, वैट के समय पे पहले आदमी आईटीसी सेल्फ डिक्लेरेशन बेस पे ले लेता था, उसके बाद डिपार्टमेंट क्या करता था कि नोटिस भेजता था सप्लायर को, वहाँ से आईटीसी को वेरीफाई करता था। अब क्या हो गया है कि अब भैया जो डिपार्टमेंट पहले काम करता था वो अब सेलर और बायर को करना पड़ रहा है, एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंसी हो गई। सेलर इनवॉइस को अपलोड करेगा, बायर के पास आएगा। सर इनकम टैक्स के बारे में बताओ, GST क्यों पढ़ा रहे हो? GST पढ़ा नहीं रहा है, बता रहा हूँ कि भाई कैसे गवर्नमेंट अपनी चीज़ों को, अपनी रेवेन्यू के तरीके को रिव्यू करती रहती है, उसको पढ़ती रहती है, उसको एग्जामाइन करती रहती है। तो अब गवर्नमेंट ने क्या करा कि पहले इनकम के ऊपर इनकम टैक्स लगता था, जब इनकम टैक्स लगता था तो साल के बाद इनकम टैक्स को फाइल किया था, उसके बाद भी तीन चार पाँच छः महीने का समय होता है। तो गवर्नमेंट ने कही कि एक साल सवा साल हमें एक एक असेसमेंट करने में लग जाता है, उसके बाद हमारा जो है वो रेवेन्यू जनरेट होता है। तो गवर्नमेंट के लिए TDS ले आई कि टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, कि भैया सोर्स के समय पे जैसी इनकम जनरेट होती है सो ही आप TDS को डिडक्ट कर लो। ठीक है साहब, ये भी बात समझ में आ गई, एडवांस टैक्स आ गया। इसी तरीके से चीज़ें आती रहती है। अब क्या हुआ आगे चल के, आगे चल के गवर्नमेंट ने कही यार सर्विसेज के ऊपर तो हम ले रहे हैं टैक्स, क्यों ना एक टैक्स ऐसा लाया जाए जो कि सेल के ऊपर कलेक्ट किया जाए, जिसको TCS बोल दिया, टैक्स कलेक्टेड ऑन सोर्स। अब क्या हुआ, जब TCS का सेक्शन आ गया 206(1H आ गया TCS on sale of goods, तो उसके बाद इसको लाने की क्या ज़रूरत हुई? तो केवल यहाँ पे जो इतनी कहानी आपको बताई वो इसलिए बताई गई है कि गवर्नमेंट समय समय पे अपने रेवेन्यू जो उसका जनरेट होता है उसको एग्जामाइन करती रहती है, पॉलिसी को रिव्यू करती रहती है और उसके अकॉर्डिंगली उसमें चेंजेस करती रहती है। जब TCS on sale of goods आया तो उससे गवर्नमेंट की पूर्ति नहीं पड़ी और उस समय जो एक और भाई साहब बैठे होंगे, कोई एक और एक अच्छे मनुष्य जिन्होंने क्या करा है, फाइनेंस को बताया कि भैया ऐसे नहीं, इस टैक्स को अब ऐसे लगाओ, कैसे लगाओ वो समझो। इसका मतलब कोई ये बिल्कुल नहीं है कि TDS और TCS on sale of goods same tax है, नहीं, इन दोनों का कलेक्ट करने के लिए, इन दोनों को गवर्नमेंट की इनकम जनरेट करने के लिए इसका अलग अलग रूप है। कैसे है समझो। तो भैया 194Q एप्लीकेबल टू किस पे है ये एप्लीकेबल, मैं अभी आपको पूरी हिस्ट्री नहीं बताऊंगा इसकी, मैं केवल दो कंपैरिजन करके आपको मेन रीज़न बताऊंगा कि इस टैक्स को लाने का मतलब क्या है। एप्लीकेबल टू बायर, ये बायर को होता है, और जो वो है 206C(1H, ये किस पे होता है, सेलर पे होता है। TCS है वो TCS on sale of goods है, ये TDS on purchase of goods है। TDS on purchase of goods TDS की हिस्ट्री में पहली बार आया है, पहले होता था TDS on purchase of services होता है, जैसे आप रेंट, कमीशन, सैलरी, इन चीज़ों के ऊपर जब भी आप ये सर्विसेज परचेज करते हो तो इनको ऊपर आप क्या करते हो भैया, TDS को डिडक्ट कर लेते हो। ये और जो पहले था section 206C(1H, वो TCS टैक्स कलेक्टेड था, वो सेल सेलर कलेक्ट करता था। एप्लीकेबल when, कब एप्लीकेबल है 194Q, लगभग सेम है, ऐसे आप पढ़ोगे तो लगभग आपको सेम रखेगा। जब बायर का टर्नओवर 10 करोड़ से ज़्यादा हो जाएगा प्रीसीडिंग ईयर के अंदर, प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के अंदर, तो क्या करेगा, और अगर सेलर का टर्नओवर 10 करोड़ रुपए से ज़्यादा होगा तो सेलर कलेक्ट करेगा TCS on sale of goods, और जब बायर का टर्नओवर 10 करोड़ से ज़्यादा होगा तो बायर कलेक्ट करेगा। एप्लीकेबल कब होता है, एप्लीकेबल होता है purchase of goods from a seller exceed rupees fifty lakh in a financial year. जब गुड्स को आप परचेज करोगे, एक ऐसा बायर जिसका पिछले फाइनेंशियल ईयर में टर्नओवर 10 करोड़ रुपए से ज़्यादा था, उसने किसी एक सिंगल एक किसी एक सिंगल सप्लायर से 50 लाख रुपए से ज़्यादा का गुड्स, यहाँ पे वर्ड गुड्स याद रखना, सर्विसेज नहीं है, गुड्स उसने परचेज करा तो वो क्या करेगा, TDS को डिडक्ट करेगा और उसको पेमेंट करेगा। इसके विपरीत TCS on sale of goods में क्या था, TCS on sale of goods में क्या था, अगर सेलर का टर्नओवर प्रीवियस ईयर में, प्रीवियस ईयर के अंदर अगर मान लो अभी हम 21-22 में 20-21 का अगर उसका टर्नओवर 10 करोड़ रुपए से ज़्यादा का है और बायर का टर्नओवर जो है, ये कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है जो डाली गई है, बायर का टर्नओवर लेसर हो या इक्वल हो 10 करोड़, अभी इसको मैं आगे और आपको क्लियरली एक्सप्लेन करूंगा। जब बायर का टर्नओवर कम हो, मतलब रिसीव उसको किसी एक सिंगल बायर से रिसीव हुआ हुआ अपना पैसा सेल ऑफ गुड्स के अगेंस्ट में उसको रिसीव हुआ हुआ कंसीडरेशन में पैसा 50 लाख से ज़्यादा का हो, तो क्या करेगा साहब, 50 लाख से ज़्यादा के अमाउंट के ऊपर, एक्सीड है यहाँ पे, एक्सीड वर्ड है, होल अमाउंट के ऊपर नहीं है, एक्सीड, TDS भी एक्सीड अमाउंट के ऊपर है। 50 लाख रुपए से क्या है, एग्जम्पशन है, जैसे TDS में होता है पैंतीस हज़ार रुपये वन नाइन्टी फोर सी के अंदर, तीस हज़ार रुपये वन नाइन्टी फोर जे के अंदर, वन नाइन्टी फोर एच के अंदर पंद्रह हज़ार रुपये, तो इस तरीके से तीस हज़ार एक लाख रुपये नाइन्टी फोर सी के अंदर है कॉन्ट्रैक्ट में सिंगल बिल और होल अमाउंट के ऊपर।
पर वहाँ वहाँ पे क्या है कि वहाँ पे फुल अमाउंट के ऊपर आपका TDS जो है वो आप डिडक्ट करते हो। यहाँ पे क्या एक्सीड रुपीज़ फिफ्टी लाख, ठीक है। सिंपल से वर्डों में समझो 194 क्यू मतलब अगर बायर का टर्नओवर पिछले फाइनेंशियल ईयर में जो है दस करोड़ से ज़्यादा था, इस बार उसने किसी एक व्यक्ति से माल खरीदा, किसी एक पर्सन से माल खरीदा जिसकी की कीमत पचास लाख रुपए से ज़्यादा है ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर, तो पचास लाख से ज़्यादा के अमाउंट के ऊपर वो TDS को डिडक्ट करेगा। इसके विपरीत two zero six one H क्या था, TCS on sale of goods. अगर सेलर का टर्नओवर पिछले फाइनेंशियल ईयर में दस करोड़ रुपए से ज़्यादा है और उसने किसी को माल बेचा, उसने पचास लाख रुपए से ज़्यादा सिंगल फाइनेंशियल ईयर में परचेज किया है, उसके अगेंस्ट में उसको पैसा आया, तो वो क्या करेगा भाई साहब, उसके ऊपर TCS को कलेक्ट करेगा होल अमाउंट के ऊपर। होल अमाउंट मतलब जो इनवॉइस का अमाउंट जो पचास लाख रुपए से ज़्यादा का अमाउंट है, पचास लाख रुपए से ज़्यादा को जो अमाउंट आया है उस अमाउंट के ऊपर जो है वो TCS को कलेक्ट करेगा। अभी भी सर अंतर समझ में नहीं आया, जो आपने इतना अच्छा थंबनेल डाला था उसका मतलब समझ में नहीं आया, अब आएगा उसका मतलब समझ में। ये तो मैंने आपको कहानी बताई कि कैसे क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। अब समझो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तीन लोग हो गए, एक बायर हो गया, एक सेलर हो गया, एक सेक्शन एप्लीकेबल। बायर का टर्नओवर, सेलर का टर्नओवर और कौन सा सेक्शन लगेगा। तो पहले सुनो कहानी। अगर मान लो बायर ने साठ लाख रुपए का उसका टर्नओवर है, मान लो कि उसने किसी एक व्यक्ति से माल खरीदा, किसी एक व्यक्ति से माल खरीदा, हम यहाँ पे एज्यूम कर रहे हैं एक व्यक्ति से उसने माल खरीदा साठ लाख रुपए का, उसका टर्नओवर ही साठ लाख का ही है। सेलर का टर्नओवर कितने का, ग्यारह करोड़ रुपए का। तो यहाँ पे कौन सा सेक्शन लग गया, two zero six one H, ये आपको ही पता है क्योंकि सेलर का टर्नओवर क्या है, यहाँ पे सेलर का टर्नओवर दस करोड़ रुपए से ज़्यादा है साहब, एक सिंगल बायर ने उसे पचास लाख का ज़्यादा माल खरीदा, तो कौन सा सेक्शन लग गया, two zero six C one H, मतलब T C S on sale of goods. तो अब इसमें आपको कुछ कमी दिख रही है, जो मैं आपको बताना चाह रहा था कि गवर्नमेंट समय समय पर अपने जो टैक्स जनरेट करने का तरीका है उसको रिव्यू करती रहती है, उसको एक्समाइन करती रहती है, उसको समझती रहती है कि कैसे हम कितना बेटर करें और टैक्स की चोरी भी कम हो और हमारे पास पैसा टाइम से जनरेट हो जाए। जितना गवर्नमेंट पे अच्छा रेवेन्यू जनरेट होगा उत-, उतना हमारे देश के लिए अच्छी बात है। वो बात अलग है कि वो पैसा पब्लिक के पास नहीं पहुंचता, वो एक चैप्टर अलग है। तो साठ लाख रुपए बायर का टर्नओवर, ग्यारह करोड़ रुपए सेलर का टर्नओवर, सेक्शन लग गया two zero six one H. अब इसमें क्या हुआ, इसमें एक पक्ष मर गया, इसमें एक पक्ष गवर्नमेंट ने देखा, उसने कहा यार ये तो सेलर का टर्नओवर जब ज़्यादा है बायर का कम है तो तो हम सेक्शन लगा रहे हैं भैया T C S on sale of goods, पर इसके विपरीत अगर हो जाए सेलर का टर्नओवर कम हो जाए, मान लो सेलर का टर्नओवर कम हो जाए बायर का टर्नओवर बढ़ जाए तो तो सेक्शन लगेगा नहीं। तो गवर्नमेंट ने जो मेन लाने का मतलब ये है कि वो दोनों चीज़ों को पकड़ना, छोटे और बड़े व्यापारी दोनों को पकड़ना। इसमें क्या है, इसमें बड़ा सेलर पकड़ में आ गया, इसके अंदर क्या हुआ, बड़ा सेलर बड़ा विक्रेता पकड़ में आ गया कि अगर उसका टर्नओवर दस करोड़ से ज़्यादा है, और इसमें क्या था, छोटा बायर पकड़ में आ गया, पर इसके विपरीत दोनों सेम नहीं है, बिल्कुल दोनों इसके विपरीत है। इसके विपरीत क्या हुआ कि अगर मान लो आप बायर का टर्नओवर ग्यारह करोड़ रुपए का दस करोड़ रुपए से ज़्यादा, सेलर का टर्नओवर सिक्सटी लाख का है तो क्या होगा भाई साहब, तो सेक्शन लग गया 194 क्यू, मतलब कि अब दोनों चीज़ें पकड़ में हो गई। यहाँ पे बायर बड़ा सेलर छोटा, लग गया TCS on sale of goods. यहाँ पे बायर बड़ा सेलर छोटा, तो कौन सा लग गया 194 क्यू। ये है मेन पॉइंट की बात। और जो मुझे लगता है, जो मेरा अपना एक फोरकास्टिंग है वो ये है कि मान लो सेलर का टर्नओवर भी पाँच करोड़, बायर का टर्नओवर भी पाँच करोड़, तो दोनों बच गए। सेलर का टर्नओवर भी पाँच करोड़, बायर का टर्नओवर भी पाँच करोड़, तो दोनों बच गए, कोई नहीं लगा। आने वाले समय में मुझे लगता है कि इनकी लिमिट को भी कहीं ना कहीं रिवाइज कराया जाएगा। ये मेरा अपना मानना है, मैं कोई ये नहीं कह रहा कि हो जाएगा। मेरे को ऐसा लगता है कि लिमिट को कहीं ना कहीं रिवाइज करा जाएगा और टैक्स को और अच्छे से जनरेट करने की कोशिश की जाएगी। तो मेन जो यहाँ पे समझाने की कोशिश की जा रही है वो ये है कि T D S on sale, T D S on purchase of goods को लाने का मतलब ये है कि T C S on sale of goods के अंदर सेलर पकड़ में आ रहा था, T D S on purchase of goods के अंदर एक परचेजर जो है बड़ा और सेलर छोटा है, तो उस केस में वो दोनों अब आपस में दोनों पकड़ में आ रहे हैं। अब कुछ केस ऐसे होंगे, कुछ केस आपके पास ऐसे होंगे कि मान लो सेलर का टर्नओवर भी दस करोड़ से ज़्यादा, बायर का टर्नओवर, टर्नओवर भी दस करोड़ से ज़्यादा, तो वहाँ पे मेरे को जो लगता है वो ये लाइन फिट होती है कि अगर सेलर का टर्नओवर दस करोड़ रुपये से ज़्यादा होता है, सेलर का टर्नओवर दस करोड़ रुपये से ज़्यादा और बायर का टर्नओवर कम है, तो ऑब्वियस सी बात है बायर तो बायर तो करेगा नहीं, टीडीएस को डिडक्ट करेगा नहीं, क्योंकि उसका टर्नओवर दस करोड़ से कम है, तो कौन कलेक्ट करेगा, सेलर। और इन केस अगर बायर का टर्नओवर ज़्यादा है, इन केस अगर बायर का टर्नओवर ज़्यादा है और सेलर का टर्नओवर कम है तो बायर करेगा। बट अगर दोनों ही केस में दोनों बराबर है, मान लो उसका भी बीस करोड़ रुपये, इसका भी बीस करोड़ रुपये, तो जो मुझे लगता है वो ये लगता है, वैसे तो एक चीज़ समझ लो यहाँ पे कि दोनों सेक्शन एक साथ नहीं लगेंगे। अगर टी सेलर ने अगर कलेक्ट कर लिया तो बायर जो है टीडीएस को डिडक्ट नहीं करेगा, बायर ने टीडीएस को डिडक्ट कर दिया तो सेलर कलेक्ट नहीं करेगा। पर जो मेरे को जो मेरे को मेरे को जो लगता है अभी तक वो ये लगता है कि जो two zero six C one H जो है वो तभी लगता है जब सेलर का टर्नओवर दस करोड़ रुपये से ज़्यादा हो और बायर का टर्नओवर दस करोड़ रुपये से कम हो। अगर बायर का टर्नओवर दस करोड़ रुपये से ज़्यादा है तो मेरे हिसाब से वन नाइन्टी फोर क्यू ही लगना चाहिए। अगर दोनों केस के अंदर मान लो बायर और सेलर दोनों का टर्नओवर दस दस करोड़ रुपये से ज़्यादा है तो मुझे लगता है कि T D S on purchase of goods जो है वो एप्लीकेबल होना चाहिए, जब वो पेमेंट करे तो उसके ऊपर वो उसको काट के पेमेंट करे। बाकी देखते हैं आगे क्या होता है। इसके अलावा हम इसको डिटेल में देख लेते हैं अब कि भैया नेचर क्या है। T D S on purchase of goods का मतलब है वो टैक्स डिडक्ट होगा, मतलब जो आपने माल खरीदा उसका जो पेमेंट आपको करना है। अगर आप एक ऐसे बायर हो जिसका टर्नओवर पिछले फाइनेंशियल ईयर में दस करोड़ से ज़्यादा है, आपने किसी एक ही व्यापारी मतलब एक ही सप्लायर से पचास लाख रुपए से ज़्यादा का माल खरीदा है, तो पचास लाख रुपए से ज़्यादा की अमाउंट के ऊपर, ये वर्ड को याद रखना, पचास लाख से ज़्यादा की अमाउंट के ऊपर आप क्या करोगे, टीडीएस काट के पेमेंट करोगे। और TCS on sale of goods two zero six one H, इसका नेचर क्या है, कलेक्टेड नेचर है, कलेक्शन का नेचर है। ये क्या हो गया भैया, अगर सेलर का टर्नओवर दस करोड़ से ज़्यादा है, बायर का टर्नओवर दस करोड़ रुपए से कम है, तो इस केस के अंदर क्या होगा, इस केस के अंदर क्या होगा भैया, सेलर कलेक्ट करेगा, मतलब जो ओवर एंड अबव इनवॉइस की वैल्यू है, इनवॉइस की वैल्यू जितनी है उसके ऊपर पॉइंट वन परसेंट के हिसाब से कलेक्ट करेगा और गवर्नमेंट को डिपॉजिट करेगा। दोनों ही डायरेक्ट टैक्स का पार्ट है।
एप्लीकेबल टू ये बायर पे एप्लीकेबल होता है, ये सेलर पे एप्लीकेबल होता है। एप्लीकेबल फ्रॉम ये एक जुलाई मतलब जो कि अभी आने वाली है, अभी हम जून में खड़े हैं, आज इक्कीस जून है, अभी आएगी तो एक जुलाई से लागू हो जाएगा। ये एक अक्टूबर से ऑलरेडी लागू हो चुका है। एप्लीकेबल वैन कब? जब बायर का टर्नओवर दस करोड़ रुपए से ज़्यादा होगा पिछले फाइनेंशियल ईयर का। पिछले फाइनेंशियल मतलब ये हम इक्कीस बाईस में है, बीस इक्कीस का टर्नओवर उसका दस करोड़ रुपए से ज़्यादा का होना चाहिए, ठीक है। और TCS on sale of goods जो है वो कब लागू होगा? जब सेलर का टर्नओवर दस करोड़ रुपए से ज़्यादा का होगा। एप्लीकेबल ऑन कब एप्लीकेबल होगा ये? जब परचेज, जब आपने गुड्स की परचेज की होगी किसी एक सिंगल, किसी एक सिंगल सप्लायर से पचास लाख रुपए से ज़्यादा की की होगी, तो पचास लाख रुपए से ज़्यादा की अमाउंट के ऊपर जो है वो आप TDS को डिडक्ट करोगे। ठीक इसी तरीके से अगर आपका टर्नओवर दस करोड़ रुपए से ज़्यादा का, आप ऐसे सेलर हो, दस करोड़ से ज़्यादा का टर्नओवर है, आपसे किसी परचेजर ने अगर पचास लाख रुपए से ज़्यादा की वैल्यू का अगर गुड्स परचेज किया है तो आप उसके ऊपर TCS कलेक्ट करोगे, गवर्नमेंट को जमा करोगे। When deducted और कलेक्टेड, पेमेंट और credit whichever is earlier. TDS on purchase of goods का कहना है, तो TDS on purchase of goods का कहना क्या है भैया? पेमेंट और क्रेडिट जो भी अर्लियर हो जाएगा। आपने बिल बुक कर लिया, उसके ऊपर TDS डिडक्ट कर दो आप, आपको पता ही आप TDS की वर्किंग करते हो नहीं, अगर आपको पता है तो TDS की पूरी एक प्लेलिस्ट है कि TDS को कैसे आपने डिडक्ट करके गवर्नमेंट को जमा कराना होता है। तो अगर आपने बिल बुक कर लिया तभी आप TDS को डिडक्ट कर लोगे, पेमेंट करते समय सामने वाली पार्टी को डिडक्ट करके पेमेंट करोगे। ये at the time of receipt है, कहने को लॉ के अनुसार at the time of receipt है, बट प्रैक्टिकली ऐसे देखने को बहुत कम मिला है। प्रैक्टिकली क्या है, जो भी TCS को कलेक्ट करते हैं वो सिंगल इनवॉइस के ऊपर ही चार्ज करके कलेक्ट करते हैं, वो ऐसे नहीं है कि रिसीव बेस पे कलेक्ट करते हैं, ऐसा आपको देखने को बहुत कम मिलेगा। इनवॉइस के ऊपर ही चार्ज कर लिया जाता है और सीधा गवर्नमेंट को डिपॉजिट कर दिया जाता है। और ये भी देखा गया है कि ज़रूरी नहीं है कि आप अगर आपने पचास लाख से ज़्यादा का माल खरीदा है तो ही सामने वाला सेलर आपसे TCS को कलेक्ट करेगा। ये आप लोग प्रैक्टिकली, क्योंकि हम लोग ACCOUNTANT हैं, हम सीए तो है नहीं भाई साहब, तो हम लोग तो इन चीज़ों से जो है फेस करते रहते हैं कि भैया अगर सामने वाले का टर्नओवर, सेलर का टर्नओवर दस करोड़ से ज़्यादा का है और मेरा टर्नओवर अगर पचास लाख से कम का है तो भी मुझसे TCS को कलेक्ट कर लेता है पॉइंट वन परसेंट के हिसाब से। हम भी ज़्यादा उसमें झिकझिक मैं मैं नहीं कर पाते, कर लिया कोई बात नहीं, अपने ट्वेंटी सिक्स ए एस में आ जाएगा, अपनी इनकम टैक्स की लाइबिलिटी के अगेंस्ट में हम उसको सेट ऑफ कर लेंगे।
तो इसका नेचर डिडक्शन है, उसका नेचर कलेक्शन है। Deduction at the time of payment और क्रेडिट which ever is earlier. और ये रिसीव बेस कहने को है, बट ऐसा देखने को बहुत कम मिलता है। ये भी क्या होता है कि जब बिल को इशू किया जाता है तभी TCS को कलेक्ट कर लिया जाता है, क्योंकि अदरवाइज डिटेल बनाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। एडवांसेस के ऊपर हाँ जी TDS लगता है, एडवांस एडवांस के ऊपर पहले भी लगता था, अब भी लगता है। अगर आपने कोई माल खरीदना उसके पे, उसके अगेंस्ट में अगर आपने पेमेंट करा है एडवांस में और वो पचास लाख रुपए से ज़्यादा की अमाउंट जा रही है तो आप उसके ऊपर TDS को डिडक्ट करोगे। T T T C S shall be collected on advance receipt. T C S भी जो है भाई साहब वो एडवांस रिसीप्ट के ऊपर कलेक्ट किया जाता है। रेट दोनों का सेम है, पॉइंट वन परसेंट। फाइनेंशियल ईयर इक्कीस बाईस में कोविड के चलते हुए थोड़ा सा वहाँ पर रिलीफ हमें मिला हुआ था। पैन ना अवेलेबल होने पर TDS वाले केस में पाँच परसेंट है, TCS वाले केस में वन परसेंट है। व्हेन टू डिपॉजिट, डिपॉजिट की डेट आपको पता है कि सात तारीख होती है, जून का पेमेंट सात जुलाई।